जनपत संबल की थाना नकासा के शवासपूर में विवाहिता चमन अपने घर में बनी रसोई में गैस पर खाना बना रही थी तबी आग की चपेट में उसके कपड़े आ गए जिस कारण विवाहिता चमन बुरी तरह जुलस गई चीक पुकार सुनते ही परीजन दोड़ पड़े और विवाहिता चमन को जीले के अस्पताल में भड़ती कराया गया सूचना मिलते ही मौके पर कोतवाली पुलिस पहुच गई जहां पुलीस ने मामले की तहट तक जानी की कोशिश की मगर परीजन बात को गुमाते दिखे डॉक्टरों ने विवाहिता चमन की हालत नाजुक होने पर उसको मुरादाबाद रेफर किया फिलहाल पुलीस परीजनों से मामले की पूचताच में जुटी है लुटी विवाहिता